हेलो दोस्तों आफ सबी लोग का विलकेमेंज स्वागत है सेटेट 2020 के आवेदन की तिथियां घूसित हुई है ऐसा बताया जा रहा है और जो तिथियां है वो कब की है पंदरा मई यानि पंदरा मई के बाद आपके आवेदन कभी भी लिये जा सकते हैं हिंदुस्तान के एक पेपर की कटिंग को वाइरल किया जा रहा है वो भी आपको दिखाएंगे उसके लावा जुलाई में आपकी परिच्छा होगी ये काफी संभावना ज़्यादा है पिछली बाद जब परिच्छा होई थी हमने बताया था कि परिच्छा का मोड चेंज हो रहा है सबसे पहले हमारे ही चैनल पे वीडियो मिलेगा जो बताया गया था कि आनलाइन मोड में परिच्छा कराए गई लेकिन छात्रों ने काफी बिरूद किया था और कह रहे थे परिच्छा अफलाइन होगी लेकिन परिच्छा का मोड चेंज हुआ परिच्छा एंटिये ने कराया चली ख़बर देखते हैं पहले ये आपकी ख़बर है सीटेट परिच्छा पंदरा माई से करे आवेदन की तैयारी पूरी इस बार हुआ बड़ा परिवर्तन आउनलाइन परिच्छा यानि कि ये ख़बर एक वारल किया रही इसमें बताया जा रहा है कि परिच्छा पंदरा माई से आवेदन लिया जाएंगे दोस्तो सीटेट की परिच्छा होगी ये भी ताय है और आवेदन मई में होंगे इसकी भी संभावना लगबग 99 परतिसत है लेकिन 15 मई से आवेदन होंगी ये कहना भी पूरी तरीके से सही नहीं है लेकिन जल्द ही आवेदन के लिए उससे पहले एक नोटिफिकेशन को जारी कर दिया जाएगा बिदावेदन परिच्छा फी सारे चीज़ें कैसे क्या क्या चीजों को और कैसे किया जाएगा परिच्छा कब कब ली जाएगी, कितने चरणों में ली जाएगी, सारी नोटिफिकेशन के मादम से आपको जानकारी मिल जाएगी, लेकिन इस बात को याद रखेगा दोस्तों, सीटेट की त्यारी करने के लिए परिच्छा आनलाइन मोड में हुई है, कैसे त्यारी करनी है, कुछ चात्र ने अपनी माट सीट भेजी है, और पहले ही प्रियास में उन्होंने अच्छे एंकों को अरजित किया है, वीडियो में हमने माट सीट को अटेच कर दिया है, लगा दिया है, आप लोग देख पाएंगे सारी माट सीट को, लेकिन एक बात याद रखेगा, जो कुछ चात्र इस बात को लेकर परिशान है कि बियड वालों को प्राइमरी में फार्म फिल करने का मौका मिले गया या नहीं, वो भी मिलेगा, और वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले, अगर आप लोग तयारी करना चाहते हैं सीट इट की फिरी में तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा और दोस्तों तक सेर कीजेगा इस जानकारी को, चलिए जानकारी के लावा आपको मार्सीटों को दिखाते हैं, कुछ मार्सीटें आपको दिख रही होंगी, इस मार्सीट में आप लोग देख पा रहे होंगे कि इन्होंने पहले ही प्रियास मे अंकरजित की है 92 और 90 यानि दोनों परिचाओं को उन्होंने उत्रीन कर लिया है और दोनों ही परिचाओं में इन्होंने सफलता प्राप्त कर लिया है अगली मार्सिट आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें इन्होंने देखिएगा इन्होंने कितने अच्छे अंकर जित की हैं 107 अंकिनों को मिले हैं पहले ही प्रियास में ये वो छात्र है जिन्होंने पहले ही प्रियास में अच्छे अंकर जित की हैं वो भी कम त्यारी के साथ कैसे त्यारी करनी है complete वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा वीडियो को skip करके मत जाएगा क्योंकि फिर बाद में आप लोग comment के मादम से पूछते हैं कि जानकारी हमें समझ में नहीं आई तो वीडियो complete देखा कर ये उसके बाद आपको पूरी जानकारी जो भी है समझ में आजाएगी इसमें भी आप लोग score देख पा रहे होंगे इन्होंने 125 और 123 अंकर जित की हैं ये कैसे अंकर जित की हैं इन से comment पूछा गया था तो इन्होंने जानकारी दी है वो भी हमने comment को वीडियो के last में जोड दिया है आप लोग देख पाएंगे इन्होंने क्या जवाब दिया था और ये एक मार्सीट है जिसमें इन्होंने 109 अंक और 97 अंक प्राप्त की हैं तो आप लोग देख पा रहे होंगे इन सभी छात्रों ने पहले ही प्रियास में अच्छे अंकर जित की हैं और इनके दौरा परिच्छा को उत्रीन कैसे किया गया है और क्या था तरीका कैसे इन्होंने परिच्छा को कम समय में अच्छे अंकों के साथ उत्रीन किया भी कर सकते हैं दिक्कत यह है आप लोगों के साथ कि आप लोग चीज़ों को सही तरीके से समझते नहीं हैं और वीडियो को देखने से वक्त वीडियो को बीच में ही स्किप करके निकल जाते हैं चलिए इनके दौरत क्या का गया था वो भी आपको बता देते हैं इन्होंने बताया था कि CDP and EBS MAT ये जो तीन सब्जेक्ट हैं इनके प्रीबियस यर्स के पांच सेट आप लोग रेडि कर सकते हैं यानि कि पांच सेट का मरलब होता है पांच दिन यानि पिछले पांच दिन जो आनलाइन परिच्छा हुई है उसके 5 सेट यानि पिछले 5 दिनों के सेट को आप लगा सकते हैं उसके अलावा यह NCRC के जो concept है NCRT concept है उसको अच्छी तरीके से आप त्यार कर सकते हैं वो कैसे होगा कच्छा 3 से 5 तक की बुकों से हो जाता है तो इस परिच्छा को 100% आप कॉलिफाइग कर सकते हैं मैंने यही किया था चातर दौरह यही पूशा जब बताया गया कि इन्होंने कैसी इस परिच्छा में अच्छे अंक अरजित की हैं तो इन्होंने बताया था 125 अंक इन्होंने कैसे अरजित किया तो इन्होंने साफ साफ सब्दों में बताया कि CDP को, EBS को, Math को, Previous Years के जो पेपर थे उनको और 5 सेट इन्होंने रेडि किये थे अच्छी तरीके से, NCRT के जो कांसेट है बहुत ही लिमिटेड है उसको इन्होंने तियार किया और परिच्छा को अच्छी तरीके से उत्त्रेंड कर लिया तो दोस्तों आप भी त्रेंड कर सकते हैं, बस आपको करना ये होगा, बिस्वास करना होगा और अपने आप पर उसके साथ साथ आप लोग तियारी जो करियेगा, एक ऐसा नहीं कि ज़्यादा पढ़ने के प्रियास में आप ठोड़ा भी जो होता है वो भी गमादेते हैं तो त्यारी अच्छी तरीके से करिएगा, अच्छे प्रियास के साथ आप अच्छी प्रिच्छा को त्रेंड कर सकते हैं, पिछली बार हम लोगों ने काफी मेहनत की थी, और काफी जाद चात्रों के अच्छे अंक आये भी हैं, आप लोग देख पाएंगे, इसके असासाथ आप लोग भी कुछ नहीं अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं, तो पिछले वर्षों के पेपर आनलाइन उपलब्ध हैं, इंटरनेट पर, सीटेट की ऑफिसल साइट पर, बोथ पेपर के सेट, टेश टेट लगभाख उपलब्ध हैं, अगर आप लोगों ने दे सेट को भी है, अफिसल अंसरकी के साथ मैच करके अच्छी तरीके से सॉल्व कर लिया, तो आपको परिछा उत्रेंट करने से कोई नहीं रोग सकता, तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो, तो कमेंट में बताइएगा, क्या पसंद आया, और क्या जानकारी और चाहते हैं, उ लोगों की क्लासें लाइफ शुरू हो जाएंगी, वो भी फिरी में, जिससे की आप लोगों की तयारी बेहतर हो पाए, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, दोस्तों तक वीडियो शेयर करना भी न भूलें, और जुड़े रहें, मस्त रहें, सब रहें, तयारी करते रहें, जल्द ही आपको डिजी लोकर पर आपकी मार्सीट भी देखने को मिल जाएगी, जैहन दोस्तों, बंदे मातरम, खुस रहें, मस्त रहें